सभी गुरु प्रेमियों को सतनाम सत साहेब, जय गुरु रविदास। आज हम guru ravidass vani channel के माध्यम से आप सभी को आदि धर्म में जन्मे एक महान संत, जिनका नाम है संत श्री शंबूक ऋषि जी के जीवन के बारे में बताएंगे। संत श्री शंबूक ऋषि जी का जन्म त्रेता युग में अयोध्या के समीप चमर वंश में हुआ था। इनके माता-पिता पाखंडवाद के कट्टर विरोधी थे। इनके पिताजी ने इन्हें जन्म से ही अच्छे संस्कार दिए और शिक्षा ग्रहण करने के लिए इन्हें गुरु शुक्राचार्य जी के आश्रम में भेजा। वहीं पर इन्होंने अपनी पूर्ण शिक्षा प्राप्त की। संत श्री शंबूक ऋषि जी ने सभी विद्याओं का ज्ञान अर्जित किया। ये निर्गुण भक्ति के उपासक थे। ये सभी विद्याओं का ज्ञान अर्जित करने के पश्चात जब ये अपने गृह जनपद में लौटे तो इन्होंने देखा कि जो आदि धर्म के मानने वाले लोग हैं उनका जीवन बहुत ही कष्टकारी है, क्योंकि पाखंडवाद ने इनका जीवन इतना निम्न कर दिया था कि ये लोग अपने स्वाभिमान से ना तो जी सकते थे और ना ही मर सकते थे। ये स्थिति देखकर शंबूक ऋषि जी को बहुत दुख हुआ और इन्होंने निश्चय किया कि मैं शंबूक ऋषि इन व्यक्तियों का जो जीवन है उसमें मैं अपनी सभी विद्याओं से, जप तप से, ज्ञान से उद्धार करूंगा और इनका जो स्वाभिमान है उसे लौटाऊंगा, तभी जाकर मेरा जीवन सफल होगा। श्री शंबूक ऋषि जी का विवाह भी हुआ था। इनकी पत्नी का नाम तुकभद्रा था। इनके दो पुत्र थे जिनका नाम अगनदेव और ब्रह्मदेव था। शंबूक ऋषि जी इतने तपस्वी थे कि इनकी तपस्या करने से सभी कार्य पूर्ण हो जाते थे। जब ये तपस्या करते थे, पाखंडवादी लोग इनकी तपस्या से भयभीत हो जाते थे। इनकी तपस्या और ज्ञान की चर्चा संपूर्ण विश्व में थी। ये इतने प्रतापी तपस्वी ज्ञानी थे कि इनसे शिक्षा लेने के लिए राजा महाराजा ऋषि मुनि आते थे।
और अपनी संतानों को भी शिक्षा लेने के लिए इनके गुरुकुल में भेजते थे। इन्होंने अपने समय में आदि धर्म को एक विशेष योग्यता दिलवाई, जिससे इस धर्म को मानने वाले लोगों की जीवन शैली बदली और वे लोग अपने आप को गौरवान्वित समझने लगे, जिससे आदि धर्म खूब फलने फूलने लगा। इनके पश्चात इनके दोनों पुत्रों ने भी इस परंपरा को आगे बढ़ाया। इसी के साथ सभी को जय गुरु रविदास, सतनाम सत साहिब।